तो हजी क्या हाल चाल तो आज के जो वीडियो ना बहुत आरा कमाल कर रहने वाला है आज के इस वीडियो में लोग बनाने वाले हैं फ्राइट चिकन फिर से लेकिन आज पिछली बारी जो मनें बनाई थी ना तो उसमें सिर्फ फ्राइड करते हुए दिखाया था अपिशाला यहां पे हम लोगों ने रखन हुएया यहां यहां पर यह पर आप के बैद की मेर्च शरू करते हैं उसके मान में जल्दी जल्दी से बनाते हैं लू कि अब रहे हमने पहले वह लिया हुआ है तो इसमें मैंदा आलता हो और इसाफ से आपको नमक लेना है उतना नमक डाल दें अरे निकल जै भाई ये कमाल की चीज़ है या छिलका भी आगया साथ ही अपने पास है नहीं तो उसके जगा ये देगी मिर्च ये कुटी हुई देशी लाल मिर्च और थोड़ा सा ये अमचूर पॉडर तो ये वाला पाणी है ना गार्लिक वड़ा तो इससे करेंगे हम लोग इसे मिक्स तो यार चेकन की प्रवेशन तो हम लोगों ने कर दीना लेकर ने इसमें अंडे भी डालने थे जो कि मैं भूल गया तो यह पर यह देखिए अंडे में ने बॉइल कर लिया है तो ठंडे हो गया एक तंद तो इनको भी छीलते हैं और इसी के साथ में डाल देते हैं ये पास आता है ये भी तो इनको चील के डालता हूं तो अभी ने सारे अंडाओं का छिलका जो है निकाल लिया और इदर कडाई में रख दिया तेल करने के लिए तो चलिए दोस्तों अभी तेल एकदम अच्छी से गरम हो चुका है तो यह जो मसाला त्यार कर रखाना तो इसक फोड़े फोड़े पीसी एक बार में फ्राइब होंगे इसमें तो अभी देखो या क्या प्यारा कलर आ रहा है यार कसम से मज़े एकदम यह देखो आना एकदम फिलिंग ओसम वाली चलो बनाते हैं ऐसे ही सब को खेल दिखाते हैं आपको यह जो तेल में आला ना यह वाला तो इनको ना भी मसाले में डालते हैं अब अच्छे से मिक्स करके इनको भी फ्राइब करते हैं फिर जैसे यह हो रखन है इस तरह से लेकिन मैं कट लगाना भूल गया कट लगा के उसके बार में बना के फिर दिखाता हम आपको कि इस तरह से बने हैं तो इस तरह से इन सभी और जारा गजब लगेंगे तो चलिए अभी इनको भी एक एक करके ना फराए करते हैं अज़िए देखो यार क्या रंगद निखर के आई है अंडोंगी एकदम गजब यार यह देखो अंडे और लसन वाले पकोड़े जो बनके रेडी है यह देखो यह लसन वाले पकोड़े आगे यह देखो जी बहुत गर्म है यार अभी यह खा के टेस्ट भी करी लेता हूं यह देखो यह आगी लसन तो यह है अब जो आख टेस्टी है असवाज में एकदम मस्त है को अब दोस्तों सारा चिकन जो फ्राइब हो चुका है यहां पर यह अंडे तो कलर नहीं डाला था इस बजह से थोड़ा यह ब्लैक ब्लैक हो गया लेकिन टेस्ट में ना एकदम गजब है मैं पहले ही टेस्ट कर बैख तो बैसाब अभी अपनी धाली जो है ना लग चुकी है यह देखो यह आगया फ्राइड चिकन यह आगे अंडे यह साथ में चावल निम्बू और प्याज तो चावल जो है ना मो फ्राइड चिकन के साथ में खाने वाला हूं है एकदम मस तरीके से ब्रियानी की तरह कुछ ऐसे तो यह चावल यह आगे चिकन साथ में प्याज तो प्याज तो मैंने इसके साथ में खा ली है ना लेकर प्याज जावा ले लिए ना तो सुआत प्याज का यह आए जाना और ऐसी की टेस्ट करते हैं क्या तेस्ट है आव सच मैं एक दम कजोग लेस्ट अपाली डालागरा में तो उसका तेस्ट आरहा है एक दम गजग बाराः सच मैं मिस्ट जुट आ ली दिना हल्के हल्की मिर्स आठीया जा़िया मजा आ रहा है तो अभी चावल और चिकर साथ में लाते हैं सच बोलू ना ब्रे आनी भेल हो रही है आरे सके आगे इतमा इरा टेस्ट है एक दम क्रेंची क्रेंची सा तो अपने अंडे भी आई बाई साब अपने नहीं मुर्की के हैं तो इसको भी टेस्ट करते हैं कि अधिक कायब है कि चावल के साथ में टेस्ट में कीजिए तो फित क्या फाइदा या अधिया एंडा और चावल साथ में कि अज़ब के टेस्ट है गज़ब के सच में नीबु नी चोड़के भी खा लेते हैं ज़रा है देखे आया है तो क्यों अधियों खटा खटा होगा है नीबु अपना प्लेवल दे रहा है इस पे अभी अभी आ तीरी बारी मिक्स की चिकन अन्डा प्याज सब कोशेक अगलाब तक्यकश है झाल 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 यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यह ज्यादा टेस्टी है तो यह दिखो चेटनी है एक तो यह दिखो चेटनी है एक्टरीन तो अब इसके के साथ में भी जड़ा टेस्ट करते हैं अरे चितनी बहुत आगी अभी ये ये टेस्ट करते है पुदीने की चट्डी है एक दम नजारे वरी सारे रिकोर्ड तोड़ दिये इसके आगे सारे प्रेने कस्वों से इतना टेस्टी मैंने सोचा लिए था है चट्डी साथ में इतना जाद टेस्टी आए गया ये प्यार से एक दम जादा जादा चक्री लाते हैं अभी मन तो कर रहा है ना कि एक कटोरी चंड नहीं होती तो उसको भी खा जाता में जेगन के साथ में सच में इतना जादा टेस्टी हो रहा है तो जी शर्टी तो हो गई अपनी एक्दम सफा चट जला सी रहती है यह तो मैं ऐसे चार्ट होगी तो चिकन जो है ना एक्दम रिसेस बना था जो खाने में पहुत जादा मजा आया आपको वीडियो देखके मजा आया कि नहीं आपने ये क्मेंट करके बिताना है चैनल पर झाल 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 झाल